Hello and welcome to MyNutritiousRecipes. मेरे चैनल पर आपका स्वागत है। शुरू करते हैं अपनी आज की recipe. ये देखिए, मैंने यहाँ पर चार चम्मच घी लिया है, देसी घी, और उसे मैंने एकदम लो फ्लेम पर रखा है। अब हम लेंगे उसमें एक बोल बेसन और एक बोल गेहूं का आटा। अगर आप चाहें तो आप सिर्फ बेसन लेके भी बना सकते हैं, पर मैंने इसमें आटा मिक्स किया है, उससे टेस्ट काफ़ी बढ़ जाता है और हमारे घर पे सबको इस तरह से पसंद भी है। इसे हमें लो फ्लेम पर सेकना है, एकदम अच्छा गोल्डन ब्राउन रोस्ट करना है। तब तक हमें हिलाते भी रहना है क्योंकि ये जल्दी नीचे चिपक जाता है, तो हमें इसका ध्यान रखना है कि हमें कंटिन्यूस हिलाते रहें इसको। जैसे जैसे हम हिलाते रहेंगे उसमें से अच्छी खुशबू भी आएगी और कलर भी चेंज होता जाएगा, तो आपको पता चलता जाएगा कि ये अच्छे से सिक रहा है। ये देखिए, अभी आधा सिक गया है, अभी हमें और इसे सेकना है। कलर चेंज होते होते आपको पता चल जाता है, इसलिए आप चिंता मत कीजिए कि ये कच्चा नहीं रहेगा ये बेसन और हमारा आटा। एक अच्छी सी स्मेल भी आने लगी। इसमें हमने ज़्यादा घी भी नहीं डाला है, ज़्यादा कोई इंग्रेडिएंट्स नहीं डाले हैं, पर एकदम अच्छा laddu बन गए हैं। ये देखिए, अब कलर चेंज भी हो रहा है थोड़ा-थोड़ा, क्योंकि ये पैन काफ़ी गर्म हो जाता है, तो हम जब नीचे ले लेंगे तभी हमें उसे हिलाते रहना है एक मिनट के लिए। अब हमारा आटा और बेसन सिक गया है, तो हम नीचे ले लेते हैं और एक मिनट के लिए हिलाते रहते हैं। थोड़ा बहुत जो बचा होगा सिकना वो भी सिक जाएगा। और दूसरे बर्तन में मैंने ट्रांसफ़र किया है अब इसको। अब ये जब ठंडा हो गया है थोड़ा, तब मैं इसमें इलायची पाउडर डाल रही हूँ। हम हाथ लगा सकें उतना ठंडा होना चाहिए। अब मैंने एक बोल पिसी हुई शक्कर ली है, उसे छान लिया है क्योंकि उसमें थोड़ी थोड़ी बॉल्स बन गई थी। जब भी बॉल्स बन जाए तो आप उसे छान के लीजिए। तो इस तरह से हम मिक्स कर देंगे। अब इसे मिक्स करने के बाद देखिए काफ़ी ड्राई हो गया है। तो हम क्या करेंगे, इसमें दो चम्मच घी डाल देंगे। मेल्ट किया हुआ है, थोड़ा सा हल्का गर्म घी होना चाहिए। और इसे हम दबा के देखेंगे तो इसके laddu आराम से बन रहे हैं। अगर आपको थोड़ा ड्राई लग रहा है तो आप उसमें एक चम्मच घी और डाल सकते हैं, पर अब इसमें इस स्टेज पर ज़रूरत नहीं है मुझे इसमें डालने की। मैंने थोड़ी सी कटी हुई बादाम डाली, आप अपने मनपसंद ड्राई फ्रूट डाल सकते हैं। अब हम इसके laddu बना देंगे। शेप और साइज़ आप अपने हिसाब से बना सकते हैं। काफ़ी देखिए जल्दी जल्दी बन रहे हैं ये laddu. तो कैसी लगी आपको मेरी आज की recipe? एक बार आप ज़रूर ट्राई कीजिएगा, बहुत इजी है और बहुत tasty बने हैं, ज़्यादा मेहनत भी नहीं लगी है इसमें।
एक बार आप ट्राई कीजिए। Thanks for watching.